बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी वर्ष पर आयोजित इस Orientation Programme उन्मुखीकरण कार्यक्रम में मौजूद आदरणीय माननीय अध्यक्ष Lok Sabha श्री Om Birla जी, आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री बिहार श्री Nitish Kumar जी, माननीय अध्यक्ष बिहार विधानसभा श्री विजय कुमार सिन्हा जी, माननीय उप मुख्यमंत्री बिहार श्री तारकिशोर प्रसाद जी, माननीय उप मुख्यमंत्री बिहार श्रीमती रेणु देवी जी, माननीय मंत्री संसदीय कार्य विभाग बिहार सरकार श्री विजय चौधरी जी, माननीय नेता प्रतिपक्ष बिहार विधानसभा श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, माननीय उपाध्यक्ष बिहार विधानसभा श्री महेश्वर हजारी जी, महासचिव Lok Sabha श्री उत्पल कुमार जी, सचिव बिहार विधानसभा, विधानसभा एवं प्राइड के अधिकारीगण, इस खास अवसर पर मौजूद केंद्र सरकार के मंत्रीगण, बिहार सरकार के माननीय मंत्रीगण, विधानसभा विधान परिषद के माननीय सदस्यगण, पूर्व विधायकगण एवं अनेक पुराने अनुभवी माननीय विधायकों और सांसदों को देख रहा हूं, जिनकी बातों से, हस्तक्षेप से आज भी मैं सीखता और समझने की कोशिश करता हूं राजनीति को। जननायक कर्पूरी ठाकुर जी की चौंतीसवीं पुण्यतिथि पर उन्हें, उनकी स्मृति को प्रणाम करते हुए मैं कुछ चीजें आपके समक्ष रखना चाहूंगा। दरअसल इस आयोजन का संदर्भ यह है कि यह बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी वर्ष के अवसर पर हो रहा है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ इक्कीस में प्रभावी हुआ। उसी के तहत उड़ीसा बिहार को पूर्ण राज्य का दर्जा व प्रोविंशियल Legislative Council में निर्वाचित सदस्यों की संख्या बढ़ी। उसी वर्ष इस विधानसभा परिसर का निर्माण हुआ, जिसमें बिहार विधान परिषद की पहली बैठक सात फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को आयोजित की गई। तब वॉल्टर मॉट इस सदन के अध्यक्ष थे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस के तहत बिहार एक अलग राज्य बना। इस भवन के आर्किटेक्ट ए एम मिलवुड थे, जिन्होंने इतालवी रिनासा, जो दुनिया में पुनर्जागरण के नाम से इटली का बौद्धिक पुनर्जागरण जाना जाता है, उसकी शैली में इस इमारत को बनाया। माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी को श्रेय है कि इस भवन का विस्तार जहां हम लोग बैठे हैं यह उन्होंने किया। इस अवसर पर आयोजित यह Orientation Programme बिहार विधानमंडल के सदस्यों के लिए अत्यंत उपयोगी है। बिहार ऐसे कामों में पहले भी देश से कई चीजों में आगे प्रतिमान के रूप में काम करता रहा है। दो हज़ार छह से अब तक, शायद दो हज़ार ग्यारह में, फिर दो हज़ार पंद्रह सोलह में माननीय चौधरी जी बताएंगे, ऐसे कार्यक्रम आयोजित हुए रहे, होते रहे हैं ताकि इनसे विधायकों को, हमारे विधान पार्षद सदस्यों को बहुत लाभ मिलता रहा है। मैं अपने संदर्भ में ऐसे कार्यक्रमों की उपयोगिता आपसे शेयर करना चाहूंगा। संभव है आपके लिए वो उपयोगी कुछ लगे। जो अनुभवी लोग हैं हो सकता है उनके साथ क्षमा याचना के साथ कि वो इन चीजों को बहुत अच्छी तरह और जानते होंगे। मैं आदरणीय नीतीश जी के सौजन्य से सांसद बना, दो हज़ार चौदह में दिल्ली गया, पढ़ता था, जानने की कोशिश करता था। उसी क्रम में एक बार प्रणब बाबू से मिला। वह राष्ट्रपति थे और बहुत बारीकी से संसद की कार्यवाही पर नजर रखते थे। अद्भुत उनकी स्मृति थी और अद्भुत ज्ञान था संसदीय परंपराओं का। कुछ महीने हुए थे, हम जैसे मामूली और नए लोगों के कार्यक्रमों को भी उन्होंने देखा था, उन्होंने प्रोत्साहित भी किया। मैंने पूछा कि आपने कैसे, आपकी यह अद्भुत स्मृति और इतने रूल्स वगैरह को आप जानते हैं, तो उन्होंने एक किस्सा बताया जो बाद में मैं भूपेश गुप्त से लेकर अनेक लोगों के संस्मरण पढ़ा, उसमें मिला। उन्होंने कहा जब मैं पहली बार सांसद बनकर के आया तो शायद एम सी छागला, उन्होंने मुझे पहले यह सीख दी कि सुबह से शाम तक जब तक विधायी प्रक्रिया चले आप मौजूद रहें। व्यवहारिक ज्ञान से आप कानून से लेकर प्रक्रियाओं का और परंपराओं का जो जानकारी आप पाएंगे वह पढ़ने से ज्यादा समृद्ध होगा। उन्होंने बताया। तो रूल्स ऑफ प्रोसीजर और conduct of business in parliament legislatures, अगर हम पार्लियामेंट और विधानमंडलों की गरिमा बढ़ाना चाहते हैं और खोई साख को लौटाना चाहते हैं तो हम में से हर एक का दायित्व है कि रूल्स और प्रोसीजर को हम अच्छी तरह जाने, अपनाएं। मैं मधुलिमे जी का एक संस्मरण आपसे शेयर करना चाहता हूं इसी Patna का। जयप्रकाश जी नहीं रहे थे, उसी अवसर पर मधु जी आए थे, इंदिरा जी भी आई थी। जब लौटने लगे लोग तो एयरपोर्ट के लॉन्ज में मधु जी, इंदिरा जी और बाकी सारे नेताओं की मुलाकात हुई। वहां संजय गांधी भी थे। इंदिरा जी ने कहा, जो मधुलिमे जी ने उनके न रहने के बाद संस्मरण में लिखा, उन्होंने कहा कि संजय को यह कहकर मेरे पास भेजा कि आप वो संसदीय परंपराओं की जिस तरह से आप काम करते हैं उनको बताएं कि कैसे आप एक व्यक्ति होकर, कम संख्या में होकर के भी पूरे संसद की कार्यवाही को प्रभावित करते हैं अपने ज्ञान से, कानूनी बारीकियों से, परंपराओं के ज्ञान से। तो ये परंपरा है सीखने की। सीखने की परंपरा आज मुझे लगता है कहीं कमजोर हो रही है, उसे हमें मजबूत बनाना चाहिए। जो रूल्स और प्रोसीजर हमारे हैं, जब आप गहराई में जाएंगे तो पाएंगे कि उन्नीस सौ बावन में Lok Sabha ने इसे अडॉप्ट किया, उन्नीस सौ चौसठ में राज्यसभा ने कमोबेश इन चीजों को अपनाया, बाद में हमारी असेंबलीज ने अपनाई। और ये सारी चीजें इनकी रूल, इनकी बुनियाद उन्नीस सौ बीस के रूल्स ऑफ प्रोसीजर में है।
बुनियादी रूप से यह basic framework colonial है। इसमें समय समय पर फेरबदल और व्यापक फेरबदल भी होते रहे, लेकिन कंप्रहेंसिव फेरबदल होना चाहिए। इस कारण मैं कह रहा हूं कि शायद तीन वर्षों पहले माननीय चौधरी जी को याद होगा, जब वह यहां के अध्यक्ष होते थे, उन्होंने एक प्रश्न सबके सामने रखा, कहा कि आज भी संविधान के आर्टिकल एक सौ तिरानवे में अगर एक बाहरी व्यक्ति सदन की कार्रवाई में हिस्सा ले तो आप क्या उसको पनिशमेंट दे सकते हैं? अधिकतम ठीक है, आप सुरक्षा कारणों से उसे रोक पाएंगे, ऐसी चीजें नहीं होगी, लेकिन आज भी उसको अधिकतम आप दंडित कर सकते हैं प्रतिदिन पांच सौ रुपये जुर्माना से। ये चीजें रुक लुक इनको देखा जाना चाहिए। उसी तरह से शायद बिहार इस बारे में अकेला या कुछ एक राज्यों के साथ है जहां वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की अनुमति के लिए रूल्स ऑफ प्रोसीजर में संशोधन का समर्थन उन्होंने किया था। कन्वेंशनल रूल्स ऑफ प्रोसीजर में केवल नो कॉन्फिडेंस मोशन से संबंधित नियम हैं। बिहार विधानसभा नियमावली के तहत एक सौ नौ ए के तहत सरकार राज्यपाल के निर्देश या विशेष परिस्थितियों में अगर सरकार आवश्यक समझे तो मंत्री परिषद में विश्वास प्रस्ताव ला सकती है। तो पूरे देश के पैमाने पर इन रूल्स और प्रोसीजर को रीलुक करने की जरूरत है। मुझे लगता है कि हमारे माननीय स्पीकर साहब, उनके साथ उनका बड़ा स्नेह रहा है, मुझे काम करने का जो अनुभव है वो इस कंप्रहेंसिव बदलाव के पक्षधर है। और कुछ ही महीनों पहले ऑल इंडिया स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस में शिमला में सर्वसम्मति से उनकी अगुवाई में इसका इस आशय का प्रस्ताव भी पारित हुआ। मैं सूचनार्थ सिर्फ आपको बताना चाहूंगा कि राज्यसभा में दो दो हज़ार अठारह में एक एक्सपर्ट कमेटी बनी श्री वी के अग्निहोत्री की चेयरमैनशिप में। वह पहले हमारे सेक्रेटरी जनरल थे और बड़े अनुभवी अधिकारी। इस समिति ने सतहत्तर अमेंडमेंट सजेस्ट किए हैं, एक सौ चौबीस रूल्स जोड़ने की बात की है। चेयरमैन द्वारा एक सौ चौरासी डायरेक्शंस देने का सुझाव है। समय के अनुरूप पच्चीस अमेंडमेंट्स फ्यूचरिस्टिक नेचर के हैं। It proposes to add six new chapters in rule book. ये विचाराधीन है, एक प्रोसेस के तहत है। माननीय अध्यक्ष माननीय अध्यक्ष Lok Sabha श्री Om Birla जी ने भी रूल्स में अपेक्षित बदलाव की दृष्टि से नवंबर दो हज़ार उन्नीस में एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है। पर जरूरत है कि जो हम सांसद और विधानमंडल के देश भर में पांच हजार से शायद अधिक संख्या हमारी तकरीबन है, अगर हम सब लोग इस पर आम सहमति बनाएं, इनको जाने, गहराई से अपनी परंपराओं को जाने और जो चीजें हमें इस विधायी संस्था को इफेक्टिव बनाने के लिए जरूरी है उनके बारे में जाने, तो शायद हम मिलकर के एक नए अध्याय की शुरुआत कर सकते हैं। दूसरा अनुभव मैंने पाया कि जब जरूरत हो अगर उस वक्त आप कानून पास नहीं करते तो उसका बड़ा हेवी कॉस्ट समाज को पे करना पड़ता है। यह मैंने दो तीन अनुभव से ग्रहण किया जो मैं आपके साथ आपके सामने रखना चाहूंगा। आप जानते हैं कि दुनिया तेजी से जितनी बदल रही है, पहले ऐसी नहीं बदलती, हाँ बदली। हजारों वर्ष के परिवर्तन कुछ एक वर्षों में हो रहे हैं। जो आज के जमाने में तकनीक, विज्ञान और अर्थशास्त्र, इंजीनियरिंग की दृष्टि से जो चीजों को परिवर्तन की गति को मापते हैं वो फ्यूचरिस्ट कहे जाते हैं। उनमें जो सबसे जीवित और बड़े फ्यूचरिस्ट आज दुनिया के हैं रे कुर्ज़वेल, उन्होंने दो हज़ार सोलह में कहा कि हम अपने जीवन काल में यानी चालीस पैंतालीस वर्षों में वो परिवर्तन देखने वाले हैं जो पहले बीस हजार वर्षों में नहीं हुए। यानी आप देखिए पिछले सौ वर्षों में जितनी सारी technological revolution, death of distance, information revolution, globalisation, ये जो सब कुछ हुआ ये पिछले पचास सौ वर्षों का खेल है। तो वो कह रहे हैं कि जो बीस हजार वर्षों में जो पिछले परिवर्तन हुए वो हमारे समय में तीस चालीस वर्षों में होने वाले हैं। उनके अनुरूप अपने समाज को, राज को बनाना और बेहतर उसके अनुरूप कदम ताल से आगे बढ़ाना, ये हम लेजिस्लेचर्स का दायित्व है। अब जैसे मैंने जब मैं राज्यसभा में चीजों को पढ़ता था और पाया कि लोकपाल और लोकायुक्त आयुक्त लोकायुक्त एक्ट उन्नीस सौ अड़सठ में आया, पर कानून बना अंततः दो हज़ार उन्नीस में, इक्यावन वर्षों बाद। एजी नूरानी की बड़ी मशहूर पुस्तक है मिनिस्टर्स मिसकंडक्ट, जो सिक्सटीज की है, उसमें इसका उल्लेख है। उन्नीस सौ साठ में लॉ कमीशन ने बैंक्रप्सी लॉ रिफॉर्म का सजेशन दिया, पर दो हज़ार सोलह में इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड बना। ऑटोमोबाइल रिवॉल्यूशन हुआ नाइनटीन नाइंटी वन में, कैसे एक्सीडेंट्स बड़े बड़े पैमाने पर, दुर्घटनाएं बढ़ी सड़कों पर, लाखों की संख्या गाड़ियां करोड़ों में हो गई सड़कों पर, पर ये चीजें रोकने की कोशिश पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, चालीस वर्ष बाद कानून बनाकर हुए। इसे हमें ठीक करना होगा। इसके लिए हमें डॉक्टर आम्बेडकर साहब ने, जो संविधान के निर्माता माने जाते हैं, उन्होंने चेतावनी दी थी। मैं कोट करना चाहूंगा, Unless we in parliament, including Vidhan Sabha and Vidhan Parishad, realizes our responsibilities and shoulder the task of looking after the welfare and good of the people within a reasonable time, I have not the slightest doubt in my own mind that this parliament or Vidhan Sabha and Vidhan Parishad will be treated by public outside with utter contempt. Contempt, it would be a thing not wanted at all. इसलिए हमें इन चीजों के बारे में सजग रहना चाहिए। इसका socio economic cost of such delays, ऐसे कानून जो तुरंत बनने चाहिए उनमें जो डिले होता है उसकी बड़ी कीमत समाज और देश को चुकानी पड़ती है। आज दुनिया में डायनेमिक लेजिस्लेचर की बात हो रही है। जिस वेस्टमिनिस्टर मॉडल से हमने ब्रिटेन वगैरह से अपनी व्यवस्था ली, वहां आज फ्यूचरिस्टिक कानून कैसे समय से बने इसकी कोशिश हो रही है। बाकायदे ब्रिटेन में, फिनलैंड में फ्यूचर के कानूनों को बनाने के लिए, अध्ययन करने के लिए संसदीय सपोर्ट और कमेटियां हैं।
मैं उसको एक उदाहरण से आपको बताना चाहूंगा बिहार में ऐसे काम कैसे समय समय पर हुए हैं और हो रहे हैं। जैसे अभी आपने सुना जल जीवन हरियाली का, स्टीफन हॉकिंग जो हमारे समय के सबसे बड़े जीवित साइंटिस्ट थे, दो हज़ार अठारह में जिनकी किताब आई आंसर्स टू बिग क्वेश्चंस, मैं अपनी स्मृति के आधार पर किताब का नाम ले रहा हूं। आप जानते हैं चेयर पर एक व्यक्ति की बड़ी सख्त और मशीन से बोलते हुए आपने तस्वीर देखी होगी। उनकी एक ही किताब पच्चीस मिलियन दुनिया में बिकी थी। वो बड़े फ्यूचरिस्ट और बड़े साइंटिस्ट थे कैम्ब्रिज के, फिजिक्स कॉस्मोलॉजिस्ट। उन्होंने जो चार पांच खतरे दुनिया को बताए उनमें पहला पर्यावरण का बताया, टेक्नोलॉजी का बताया, कोई गांधीवादी नहीं थे। और आपने जल जीवन हरियाली पर सोचा। ये सारी चीजें फ्यूचरिस्टिक हैं, ऐसी चीजों के बारे में हमें सोचना होगा। इसी तरह रिपील ऑफ रिडंडेंट लॉज, दो हज़ार चौदह से बीच के बीच केंद्र ने पंद्रह सौ पुराने लॉज को खत्म किए हैं जो अप्रासंगिक हो गए थे। अनेक राज्यों ने किया और बिहार में भी हो रहा होगा। मैं देखता हूं कि सांसद संसद में फ्लोर पर अनेक आश्वासन पच्चीस तीस वर्षों से पड़े हुए हैं। कम से कम शायद आठ सौ बयालीस ऐसे दस पंद्रह वर्षों से पुराने एश्योरेंसेज हैं। ये एश्योरेंस वो हैं जिनका ना बजट में प्रावधान है ना प्लानिंग में इनका हिस्सा है, और ये शायद पूरे होंगे ऐसा मुझे लगता है। तो इन चीजों पर हमें रीलुक करना चाहिए। आज आप जानते हैं हमारा काम कानून बनाना, बजट पास करना और बाकी जनता से जुड़े सवालों को उठाना है मुख्यतः। तो कानून बनाना मुख्य काम है, उसके बाद बजट का है। आज की तारीख में बजट स्क्रूटनी, जो बजट हमारे सामाजिक आर्थिक बदलाव का सबसे इंपॉर्टेंट माध्यम है, उसके बारे में गहराई से अध्ययन हम सांसदों को, विधायकों को होना चाहिए। कम से कम मैं महसूस किया कि जब मैं सांसद बना तो रेवेन्यू रिसीट क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है, कैपिटल रिसीट क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, फिजिकल डेफिसिट क्या है, करंट अकाउंट डेफिसिट क्या है, रेवेन्यू लॉस क्या है, बजट एस्टिमेट क्या है, रिवाइज्ड एस्टिमेट क्या है, सरकार की इनकम और खर्च कहां से होता है। हम सारे लोग बहुत आसानी से सुझाव देते हैं कि इस पर इतना बजट बढ़ा दे, पर वो पैसा आए कहां से, शायद हम इसके लिए कोशिश नहीं करते समझने के लिए। जैसे हम घर चलाते हैं, देश वैसे चलता है, राज्य वैसे चलता है। कम से कम इन चीजों पर अपने समाज के, अपने क्षेत्र के सोशल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के बारे में हम बहुत गहराई से जाने तो शायद हम बहुत इफेक्टिवली अपना काम कर सकते हैं। अभी कल ही मैं पढ़ रहा था बिहार के बारे में खबर कि किस तरह बिहार ने अपना रेवेन्यू सरप्लस बजट रखा है और साथ ही किस तरह से F R B M act के तहत सक्सेसफुली ओवर the years अपना रेवेन्यू सरप्लस मेंटेन किया है। ये क्या चीज है, आप समझेंगे तो इसके महत्व को जानेंगे। ये शायद कुछ एक राज्य ही कर पा रहे हैं, इसलिए मुझे लगता है कि इन चीजों के बारे में जानना, और इसके लिए Lok Sabha स्पीकर साहब ने एक अच्छी शुरुआत की है और शायद विधानसभाओं में भी ऐसा होता होगा, और निश्चित रूप से जहां नहीं होता हो ये चीज होनी चाहिए कि रिसर्च विंग बनाकर बेहतर तरीके से इन टर्मिनोलॉजीज का, जिसके माध्यम से बजट पर बहुत अच्छी तरह से आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, उनके बारे में बताया जाए। जब मैं दिल्ली गया तो अनेक ऐसे पी आर एस वगैरह जैसी संस्थाएं थीं जो नए सांसदों को बुलाती थी और एक एक चीज पर बताती थी। मैं उनमें जाता था सुबह सुबह संसद शुरू होने के पहले, तो कम से कम जितनी अच्छी तरह से अगर हम नियमावली को समझेंगे, बजट को समझेंगे, उनके जो टर्मिनोलॉजी है उसको समझेंगे, तो हमारा कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा होगा। बोलने का टाइम मैनेजमेंट, यह भी ध्यान खुद हमें रखना पड़ेगा। अटेंडेंस का खास तौर से मैं पाता हूं कि जब कानून महत्वपूर्ण बनने होते हैं तो दोपहर बाद हमारी संख्या आ, कम हो जाती है। ये कम से कम रुचि हो। और हमारी मर्यादा तब बढ़े जब हम आत्मानुशासन से संसद और विधानसभाओं को चलाएं। अच्छी बहस हो, निर्बाध बहस हो, बैठकें बढ़े, पर बैठक जब भी बढ़े तो डिसरप्शन के लिए ना बढ़े, यह आम सहमति से हमको बनाना होगा। मैं आपको बताऊं, माननीय सोमनाथ जी ने स्पीकर के रूप में क्या कहा, यह हम सबके लिए जो सदन चलाते हैं एक मार्गदर्शक सूचक है। कहा, if I take a strong action I am blamed of being partisan, and if I take a mild action then also I am accused. माननीय स्पीकर साहब को अच्छी तरह पता होगा कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी ने, मैं Lok Sabha के रिकॉर्ड्स देख रहा था, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की बड़ी इफेक्टिवली भूमिका निभाई है। शायद दसवीं Lok Sabha में वह पैनल ऑफ चेयरपर्सन्स में तेईस जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर दस मई उन्नीस सौ छियानवे तक रहे। जब भी संचालन सदन की कार्रवाई हुई बहुत अच्छी तरह से उन्होंने चलाया, कुशलता से, और साथ ही संचालन के साथ अपनी पार्टी के नेता के नाते सदन में हर अवसर पर बड़े प्रभावी तरीके से अपनी बात भी रखी। पर एक उल्लेखनीय चीज और मैंने पाई, सदन के नियमों और प्रेसिडेंट्स का उन्हें बहुत अच्छा ज्ञान है। उन्होंने प्रोसीजरल मैटर्स पर भी सवाल उठाए। मुझे लगता है कि आपके लिए बड़ा अच्छा अवसर है कि ऐसा अनुभवी व्यक्ति आपके साथ हैं। आज जरूरत है कि हम कैसे लोकतंत्र में स्व अनुशासन काम कायम करें। मैं महात्मा गांधी जी ने इस बारे में क्या कहा स्व अनुशासन पर, डॉक्टर राधाकृष्णन ने कहा क्या कहा, पंडित जवाहरलाल जी ने क्या कहा, मैं विस्तार से बताता, पर अपने समय में बोलने के लिए मैं सिर्फ पंडित जी का कोट बताना चाहूंगा।
यह आप समझ सकते हैं कि जो हम बात करते हैं कि कैसे विधायिका की गरिमा घटती है तो उसमें हम सबका कैसे कंट्रीब्यूशन है, ये उस वक्त पंडित जी ने कहा था। उन्होंने जब राज्यसभा के सदस्यों की विदाई हो रही थी तो अपना उनके फेयरवेल में कहा, Parliament does not set some kind of an example to the rest of the country as we behave here to each other, towards our work, towards the general public, so to some extent others will behave elsewhere, whether in the state legislatures or in many other organs of self-government that exist in the country or that are growing up right way down to the foundation of our democracy, the panchayats in village. Therefore, on all of us rests with great responsibility, not only to behave as we should behave, but to remember always that a million eyes are upon us, and we may not be We may not do something that brings the slightest discredit on parliament or set a wrong line before the people. यानी हम जो आचरण करते हैं कैसे नीचे आपको पंचायतों तक जाता है, अगर हम अनुकरणीय न बने तो पंचायतों तक का नेतृत्व कैसे बेहतर नहीं होगा। और हमारे यहाँ महाभारत में कहा गया है, महाजनों येन गतासु पंथा, समाज में आगे जो लोग जाते हैं उनको लोग कैसे अनुकरण करते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है, कहा Our representative institutions articulate the theme of order and discipline and script the story of success of our democracy, which the ordinary people of this country so vigorously defend for their well-being and empowerment and for the common good of the whole country. मैं बिहार का इतिहास गौरवपूर्ण रहा है, मैं पुनः उसका स्मरण करना चाहूंगा। ये पुराने लोकतंत्र का पलड़ा, cradle of cradle of ancient democracy कहा जाता है। लिच्छवी गणराज्य सिक्स सेंचुरी बीसी, वैशाली में किस तरह से सभाओं में आम निर्णय होते थे, पहला गणतंत्र कैसे संवाद पर आधारित था, बौद्ध भिक्षु त्रिपिटक की रचना किस रूप में हुई, जनक के दरबार में अष्टावक्र कैसे गए, कैसे संवाद हुआ, शंकराचार्य मंडन मिश्र का यही का शास्त्रार्थ है, और जैन और बौद्ध परंपरा का विकास तो बिहार में ही हुआ है। धर्म, दर्शन, नैतिक जीवन शासन के महत्वपूर्ण पक्षों पर श्रेष्ठ शास्त्रार्थ और शास्त्रार्थ के मैनुअल इसी धरती पर बना। एक सौ पचास एडी में गौतम अक्षपाद के न्याय सूत्र में उल्लेख, तीन तरह का संवाद होता है। श्रेष्ठ संवाद, तार्किक बातें की जाए, पर्याप्त साक्ष्य के साथ की जाए, इसलिए कि विषय के मर्म तक आप पहुंच सकें। संविधान की परिकल्पना यही है जो बिहार की धरती से निकला। मैं बिहार की लेगेसी को स्मरण करते हुए एक दो बात और कहकर अपनी बात खत्म करूंगा। कल ही हमने खबर पढ़ी कि बारह सौ वर्षों पुरानी एक बुद्ध की मूर्ति जो नालंदा के किसी गांव की थी, अभी इटली में, रोम में कहीं हमारे दूतावास को लोगों ने सौंपी है, जो पुरानी मूर्तियों को ढूंढकर लाने का काम चला। बारह सौ वर्ष पुरानी, बुद्ध के साथ बाएं हाथ में कमल का प्रतीक है। ये अद्भुत परंपरा ये बिहार की धरती की रही है। ब्रिटिश काल में भी विधानमंडलों में बिहार के लोगों की अग्रणी भूमिका रही है। लीजेंडरी विट्ठल भाई पटेल जब इंपीरियल Legislative Assembly के पहले भारतीय अध्यक्ष थे तो बिहार के श्री सच्चिदानंद सिन्हा इसके उपाध्यक्ष। संविधान सभा संविधान सभा के वरिष्ठतम सदस्य पहले अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ही बने। फिर ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बने। इस तरह संविधान सभा के अंतरिम और स्थायी अध्यक्ष बिहार से ही हुए। संविधान सभा में बिहार से अनेक यशस्वी सदस्य रहे। बिहार विधानसभा विधान परिषद में श्रेष्ठ डिबेट्स होते रहे हैं। मैं जिस पहले प्रोफेशन में था, मैं लिखवाता था कपिल देव बाबू से, और विधानसभा पर बहुत कुछ मैंने बजट से लेकर उनसे लिखवाया। यहाँ की परंपरा थी लाइब्रेरी में, आज ही मैं देख रहा था पचास हजार पुस्तकें हैं रेयर, उन्नीस सौ इक्कीस से दस्तावेज हैं और सब बहुत चीजें डिजिटलाइज हुई हैं। इस तरह से यहाँ की संपदा है। पर एक ही समस्या शायद यहाँ भी है, जो जिसकी चिंता माननीय Lok Sabha अध्यक्ष जो जिनका स्नेह मुझे मिलता है उन्होंने वहां भी दिखाई कि हमारी लाइब्रेरी में आने वालों की संख्या घट रही है। मुझे लगता है कि अगर संपन्न डिबेट हमें करना है तो जैसे बिहार में बहुत दिनों तक ये परंपरा थी, बहुत लोग आते थे, उसको हम कैसे वापस करें। अब मैं अंत में आ, राजेंद्र बाबू के आ, आ, एक कोट के साथ अपनी बात खत्म करूंगा। जब संविधान को आ, भारत के संविधान को स्वीकार करते हुए उन्होंने जो बात कही वही हम सबके लिए मापदंड है, कसौटी है। If the people who are elected are capable and men of character and integrity, they would be able to make the best even of a defective constitution. If they are lacking in these, the constitution cannot help the country. After all, a constitution like a machine is a lifeless thing. It acquires life because of the men who control it and operate it. And India needs today nothing more than a set of honest men who will have the interest of the country before them. It requires men of a strong character, men who will not sacrifice the interest of the country at large for the sake of a smaller groups and areas, who will rise over the prejudice which are born of these of differences. ये राजेंद्र बाबू ने कसौटी कही थी, कैसे चरित्रवान लोग आए सामने और देश समाज को आगे ले जाएं। इसके साथ ही मैं आयोजकों को, माननीय अध्यक्ष बिहार विधानसभा, Lok Sabha, प्राइड के अधिकारीगण, सबको मैं धन्यवाद देना चाहूंगा और आप सभी लोगों को कि आपने धैर्य से सुना और मुझे इस गौरवशाली कार्यक्रम का हिस्सा बनने का अवसर दिया। नमस्कार, धन्यवाद।
बिहार के गौरवमय इतिहास के बारे में चर्चा करने के साथ साथ कई महत्वपूर्ण विषयों एवं विचारों को हमारे बीच रखने के लिए माननीय उपसभापति राज्यसभा महोदय को कोटि कोटि आभार, धन्यवाद। और अब आज के इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में हमारे बीच उपस्थित बिहार के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय श्री Nitish Kumar जी को अभिभाषण हेतु सादर आप सबों के बीच आमंत्रित करती हूँ। माननीय मुख्यमंत्री बिहार।
बिहार विधानमंडल के इस प्रबोधन कार्यक्रम में विशेष तौर पर मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित Lok Sabha के माननीय अध्यक्ष श्री Om Birla जी, राज्यसभा के माननीय उपसभापति श्री Harivansh जी, बिहार विधानसभा के माननीय अध्यक्ष श्री विजय कुमार सिन्हा जी, बिहार के माननीय उप मुख्यमंत्री श्री तारकिशोर प्रसाद जी, बिहार की माननीय उप मुख्यमंत्री श्रीमती रेणु देवी जी, बिहार विधानसभा के माननीय उपाध्यक्ष श्री महेश्वर हजारी जी, बिहार विधानसभा में विपक्ष के नेता श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, बिहार विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष और अब बिहार सरकार के माननीय मंत्री संसदीय कार्य श्री विजय कुमार चौधरी जी, यहाँ इस कार्यक्रम में उपस्थित पूर्व केंद्रीय मंत्री और माननीय सांसद श्री राजीव प्रताप रूढ़ी जी, माननीय सांसद श्री दुलालचंद गोस्वामी जी, और ये दोनों का रिश्ता बिहार विधानसभा से रहा है। यहाँ इस कार्यक्रम में उपस्थित कांग्रेस विधायक दल के माननीय नेता श्री अजीत शर्मा जी, C P I M L के माननीय नेता जनाब महबूब आलम साहब, ए I am I am के माननीय नेता जनाब अख्तरुल इमाम साहब, सी पी I am के माननीय नेता श्री अजय कुमार जी, Lok Sabha के माननीय महासचिव श्री Utpal Kumar Singh ji, बिहार विधानसभा के सचिव श्री शैलेश सिंह जी, बिहार विधान परिषद के कार्यकारी सचिव श्री विनोद कुमार जी, इस प्रबोधन कार्यक्रम में उपस्थित सभी माननीय मंत्रीगण, बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद के माननीय सदस्यगण, Lok Sabha से आए हुए अन्य सभी अधिकारीगण, विशिष्ट अतिथिगण, प्रिंट एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकार मित्रों, छायाकार बंधुओं, उपस्थित बहनों एवं भाइयों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में मैं सबसे पहले Lok Sabha के माननीय अध्यक्ष श्री Om Birla जी का और राज्यसभा के माननीय उपसभापति श्री Harivansh जी का विशेष तौर पर अभिनंदन करता हूं। आज हमारे Lok Sabha के माननीय अध्यक्ष पधारे हैं और ये पूरी बात आज के इस प्रबोधन कार्यक्रम के सिलसिले में अपनी बात रखेंगे। ये खुशी की बात है कि जो भी नवनिर्वाचित सदस्यों के लिए इस प्रबोधन कार्यक्रम का आयोजित किया जा रहा है और उसका विषय रखा गया है लोकतंत्र की यात्रा में विधायकों का उन्मुखीकरण एवं उत्तरदायित्व। और इस कार्यक्रम का आयोजन संसदीय लोकतंत्र शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान Lok Sabha तथा बिहार विधानसभा सचिवालय के संयुक्त तत्वावधान में किया जा रहा है। ये खुशी की बात है और सब लोग यहाँ पर आए हुए हैं और इसके लिए तो मैं बिहार विधानसभा के माननीय अध्यक्ष श्री विजय कुमार सिन्हा जी को बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। आपने Lok Sabha के अध्यक्ष महोदय को बुलाया, बिहार विधान राज, राज्यसभा के माननीय उपसभापति जी को बुलाया और सब लोग यहाँ पर आ आप करके अभी कुछ बात भी कहे हैं, सब लोगों ने अपनी बात यहाँ पर रखी है, तो ये बड़ी खुशी की बात है। और ये कार्यक्रम की शुरुआत पहले से चल रही है। बिहार विधानसभा में दो हज़ार छह में भी ये कार्यक्रम का सर सबसे पहले यह प्रबोधन कार्यक्रम आयोजित किया गया था और उस समय Lok Sabha के तत्कालीन अध्यक्ष श्रद्धेय सोमनाथ चटर्जी जी और संसदीय अध्ययन एवं प्रशिक्षण ब्यूरो के माननीय सलाहकार माननीय श्रीमती मार्गरेट अल्वा जी पधारे थे।
और उस समय विधानसभा के अध्यक्ष थे श्री उदय नारायण चौधरी जी। तो वो कार्यक्रम हुआ था, बहुत अच्छा कार्यक्रम उस समय भी हुआ। और उसके बाद फिर दो हज़ार ग्यारह में उन्हीं के कार्यकाल में दूसरी बार भी था जो प्रबोधन कार्यक्रम हुआ, उसमें Lok Sabha की उस समय की माननीय अध्यक्ष श्रीमती मीरा कुमार जी, वो भी यहाँ पर पधारी थी। और उस समय राज्यसभा में प्रतिपक्ष के नेता अब नहीं रहे स्वर्गीय अरुण पटेल अरुण पाटिल जी अरुण जेटली जी, वो पधारे थे यहाँ। और इसके अलावे जो हम लोगों के यहाँ पर राज्यसभा के माननीय उपसभापति जनाब के रहमान खान साहब थे, तो ये भी दो हज़ार ग्यारह में ये सब लोग आए थे। तो ये सब काफ़ी अच्छा हुआ। और तीसरी बार जब ये अध्यक्ष यहीं पर हैं विजय कुमार चौधरी जी, अपनी बात तो ये बोल रहे थे तो अपना ही समय का सब बात बता ही रहे थे, इसलिए हमको दोहराने की जरूरत नहीं है। लेकिन इनके समय में भी हुआ, तभी तो बता दिए कि उस समय के अध्यक्ष महोदय को भी ये राज्यसभा के भी सभा बुला रहे थे, ये उनको अध्यक्ष महोदय को लो, ये Lok Sabha के अध्यक्ष महोदय को भी बुला रहे थे, तो वो नहीं आ पाए। लेकिन इन्होंने भी उस कार्यक्रम का यहाँ पर आयोजन किया था, तीसरी बार जो इन्होंने किया, तो उस समय संसदीय मामलों और संविधान के विशेषज्ञ जी सी मल्होत्रा जी थे, बहुत अच्छा बोले थे और कितनी अच्छी बात अपनी बोले थे, आप ही को नहीं याद होगा पूरा। तो इसीलिए ये सब लोग उस समय भी तीसरा जो कार्यक्रम हुआ था वह भी बहुत अच्छे ढंग से सब कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। अब इसके बाद अब चौथा कार्यक्रम हो रहा है, आज Om Birla जी पधारे हुए हैं, हम लोगों के लिए तो खुशी की बात है। और एक बात हम और बता देना चाहते हैं, ये सब काम तो हम लोगों ने जो कुछ भी किया शुरू कर दिया हम लोगों ने, ये सब तो बात है ही प्रबोधन कार्यक्रम वगैरह, लेकिन उसके अलावे और भी बहुत बात हुआ। अब जो आप सब जानते हैं कि बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह बंगाल से अलग करके बिहार और उड़ीसा को एक राज्य अंग्रेजों ने बनाया था। अब उसके बाद एक बना था बिहार विधानमंडल, तो उस समय जो शुरू हुआ था, लेकिन उसके बाद फिर दो उन्नीस सौ बीस में बिहार और उड़ीसा का जो राज्य था उसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। और उस समय जो विधानमंडल की संख्या थी उसको संख्या और बढ़ी थी, तो वो हुआ था। उसके बाद उसकी पहली बैठक, और उसी समय ये जो आज आप देख रहे हैं विधानमंडल का भवन जो है, ये उसी समय सौ साल पहले ही बना और उसके बाद उसी इसी कैंपस में फिर वही विधानमंडल का सत्र शुरू हुआ था। तो वो चीज़ जो है, और पहली बैठक हुई थी सात फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को। तो चूंकि पहली बैठक सौ साल पहले शुरू हुई थी सात फरवरी को, इसलिए बाद में अब सात फरवरी को इसका एक अवसर बनाया जाता है। अब सात फरवरी को ज़्यादा पहले से नहीं, लेकिन विजय कुमार चौधरी जी ज़्यादा पहले से बनाना शुरू कर दिए, इसको कंटिन्यू कर रहे हैं हमारे विजय कुमार सिंह जी। तो इन सब चीज़ों को जिस तरह से बहुत तरह का कार्यक्रम हुआ है, कई तरह का कार्यक्रम यहाँ पर किया गया है, हर चीज़ के बारे में जो कुछ भी किया गया है। और आप जानते हैं कि इस बार कितना अच्छा काम हुआ। सौ वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में जो सब कार्यक्रम किया गया, और उसके लिए फिर आदरणीय राष्ट्रपति जी को भी बुलाया गया। अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में आए महामहिम राष्ट्रपति जी यहाँ पर पधारे, आदरणीय रामनाथ कोविंद जी। और उसके बाद शताब्दी स्मृति स्तंभ भी उनका शिलान्यास उन्होंने किया, और बोध गया से ला करके पवित्र बोधि वृक्ष लाया गया, उसको भी यहाँ पर लगाया गया। तो ये सब काम तो आप लोगों ने बहुत अच्छा उस समय भी करवा दिया है। तो ये सब चीज़ जो है, और सात फरवरी को इस बार भी थोड़ा स्थापना दिवस मना दिया, लेकिन अब वही महीना चल रहा है और आज ही का कार्यक्रम आपने ये सब जो प्रबोधन कार्यक्रम का शुरुआत किया है, ये अच्छी बात है। अब ये हो ही रहा है। और इसके पहले भी एक बात सब लोगों को मालूम ही होगा, बहुत लोगों को इसके बारे में पता नहीं, याद नहीं होगा या भूल रहे होंगे। ये भूलने वाली बात नहीं, इसको हमेशा याद भी रखना चाहिए। एक बात अच्छी तरह जान लीजिए कि बाईस मार्च दो हज़ार बारह से ये बिहार की शुरुआत हुई एक अलग राज्य के रूप में। इसलिए सौवां साल जो था बाईस मार्च दो हज़ार ग्यारह को, तो उसमें विधायी परिषद की स्थापना के शताब्दी वर्ष का आयोजन किया गया था। यानी समझ लीजिए सौवां साल शुरू हुआ जो दो हज़ार ग्यारह में, तो उसकी शुरुआत की गई थी। और उस समय बुलाया गया था इस कार्यक्रम में तत्कालीन जो महामहिम राष्ट्रपति थी श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जी, वो भी यहाँ पधारी थी। और विधान परिषद में ये कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। उस समय के हमारे तत्कालीन सभापति जी, आज वो नहीं है, स्वर्गीय ताराकांत झा जी, उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और शताब्दी समारोह के अवसर पर व्याख्यान मालाओं की भी श्रृंखला प्रारंभ की गई थी। और उसके लिए पहला व्याख्यान देने के लिए तीन मई दो हज़ार ग्यारह को पूर्व राष्ट्रपति आदरणीय डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम आए थे, उनको बुलाया गया था। तो तरह तरह का कार्यक्रम सोच लीजिए, है तो बहुत दिनों से, सत्तर साल की बात, सौ साल की बात है, लेकिन जिस तरह से बहुत सारी चीज़ों को, पुरानी चीज़ों को लोगों को याद करवाने के लिए जो काम किया गया, यानी दो हज़ार उन्नीस सौ बारह से शुरू हुआ, तो उसी को ध्यान में रख करके दो हज़ार ग्यारह से सौवें साल से कार्यक्रम बिहार विधान परिषद के द्वारा आयोजित किया गया और कितना अच्छा कार्यक्रम वो हुआ था और किस तरह से। और जानते हैं पहली जो उसकी मीटिंग हुई थी, जो वो हाउस बना था उस समय जिसके बारे में चर्चा की, तो बीस जनवरी उन्नीस सौ तेरह को पहला विधानमंडल की बैठक की गई थी और वो बैठक हुई थी Patna कॉलेज में। आज जो Patna कॉलेज है Patna यूनिवर्सिटी का, वहीं पर बैठक हुई थी। और उन्होंने ही, ताराकांत झा जी ने उस समय इन सब चीज़ों को देख करके तो उसके लिए बीस जनवरी दो हज़ार बारह को वहीं पर कार्यक्रम आयोजित किया गया, उसी स्थल पर। ये सब पता करवाया गया पुराना इतिहास। बहुत सारा चीज यहाँ नहीं था, अंग्रेज लोग बहुत सारा चीज लेकर के चले गए थे, तो एक एक चीज को इंग्लैंड से मंगवा करके हर पुराने इतिहास को, और कौन कौन पहले सदस्य थे उनका भी नाम नहीं मिल रहा था, तो सब वहां से मंगवाया था उन्होंने। सोच लीजिए ताराकांत झा जी ने कितना काम किए थे। तो सब लोगों को भी आमंत्रित किया गया था और हमको अच्छी तरह याद है, हम तो सब उस कार्यक्रम में रहे। यानी बीस जनवरी दो हज़ार बारह को Patna कॉलेज के सेमिनार हॉल में उसका आयोजन किया गया सौवें साल में। तो ये सब कार्यक्रम हुआ है पहले, और उसके बाद जब हाउस बड़ा बना तब उसका सौ साल हो गया। और इसके बारे में जो दो हज़ार छह से ही जो आयोजित कार्यक्रम हो रहा है, प्रबोधन कार्यक्रम, तो ये सब चल रहा है। ये बड़ी अच्छी बात है। सब लोगों को, जो भी विधानसभा विधान परिषद के नए सदस्य हैं, उनको इन सब चीज़ों के बारे में मालूम हो जाए। इसी के लिए ये प्रबोधन कार्यक्रम किया जाता है कि नए लोग आ जाते हैं, उनको हर चीज़ के बारे में जानकारी रहना चाहिए। तो जनता चुन करके भेजती है, तो जनता की बहुत अपेक्षाएं रहती है लोगों से। और आप जानते ही हैं कि तो जो भी नियम और कानून है, जिस तरह से विधानसभा विधान परिषद चलता है, इन सब चीज़ों को जब माननीय सदस्य निर्वाचित होते हैं और उनका शपथ होता है, तो उसी समय उनको ये सारे कागजात दिए जाते हैं ताकि वो इन सब चीज़ों को पढ़ ले। और पढ़ने के बाद विधानसभा में, विधान परिषद में जब भी वो नई बार आते हैं तो उसको देख करके अप उसी प्रकार से जो कुछ भी उनको काम करना है इस काम को कर सकें। तो ये सब तो उपलब्ध किया जाता है। लेकिन इसके बाद भी ये सोचा गया कि भाई इन सब चीज़ों को तो वो देखते ही हैं, लेकिन जब कार्यक्रम होगा तो बहुत सारी चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे ढंग से लोग मानेंगे। और जो भी विपक्ष में है उनको पूरा का पूरा अधिकार है अपनी बात बोलने का, सबको अपना अधिकार है। और कोई सत्ता पक्ष में भी है तो हाउस जब चलता है तो प्रश्न पूछने का अधिकार उनको है। अब वो बात है कि सरकार का बिल है, सरकार का कोई चीज है, मामला है, तो एक बात अलग है, रूलिंग पार्टी के लोग उसका समर्थन करते हैं, लेकिन हर सदस्य को ये अधिकार है कि अपना पूरा, वो जनता उनको चुन करके भेजती है, लोगों की बड़ी अपेक्षा रहती है कि हमारे इलाके के बारे में सब तरह की बात को देखें। और आप जान लीजिए कि चुने जाते हैं तो एक विधानसभा क्षेत्र से, या कोई विधान परिषद कहीं कहीं कई क्षेत्र हैं जिससे चुने जाते हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि अगर विधानसभा के सदस्य चुने गए तो सिर्फ अब एक सदस्य एक क्षेत्र के तो प्रतिनिधि हैं ही हैं, लेकिन उनका दायित्व होता है, पूरे राज्य का दायित्व हो जाता है। एक राज्य की तो अपने क्षेत्र की तो सोचना ही है, लेकिन पूरे राज्य का दायित्व हो जाता है। और उसी तरह से जो Lok Sabha में जाते हैं वो एक क्षेत्र से चुन करके जाते हैं, अपने क्षेत्र के बारे में सोचना, अपने राज्य के बारे में सोचना तो है ही, लेकिन वो पूरे देश के लिए जाते हैं। तो हर चीज के बारे में इन सब चीजों को जानना और कैसे किसी भी चीज को हाउस में करना चाहिए, और हाउस में तो पूरी बुलंदी से करना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं। और हाउस के अंदर कोई किसी तरह से बात करने में किसी को कोई दिक्कत होती, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल पहले दिन से ही अपना सब चीज का उपयोग करते हुए अपनी बात को पूरी गंभीरता से रखना चाहिए। और ये सबसे बड़ी बात है कि और ठीक ढंग से अगर किसी बात को रखिएगा उसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा। और सबको अधिकार है अपने इलाके के बारे में बोलना, उनको जो लगता है राज्य के हित में कैसे और बेहतर ढंग से क्या कह सकते हैं जिसका लाभ सब लोगों को होगा, तो ये उनको कहना चाहिए। लेकिन कोई सत्ता पक्ष और विपक्ष में विपक्ष में, तब विपक्ष को तो भाई अधिकार है ही ना पूरा बुलंदी के साथ बोलने का, तो इसके लिए कोई परेशानी की बात नहीं। लेकिन काम जरूर करिए। किसी किसी बात को लेकर के कुछ विवाद आता है वो अलग बात है, लेकिन वो तो एक मामूली सी बात है। असली चीज तो है कि सब लोग अपनी जो बात रखते हैं वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है और उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बात का हमेशा याद रखिएगा। और आज आप सुन ही रहे थे, आपको तो आप जो Harivansh जी कितना डिटेल में बोले, सब लोग और लोग भी, सब लोग संक्षेप में बोले, लेकिन वो भी बहुत सारी बातों की आपको उन्होंने चर्चा कर दी है और बिहार की खासियत, सब तरह की बातों की चर्चा कर दी है। हमारे अन्य साथियों ने भी बहुत सारी बातों की चर्चा कर दी है। सब लोगों ने अपनी बात की चर्चा की है और हमारे जब जो Lok Sabha के अध्यक्ष हैं वो भी अपनी बात रखेंगे, आप सब लोगों को बताएंगे। तो हमारा तो एक ही आग्रह है कि भाई चिंता कभी मत करिएगा, पूरा बुलंदी के साथ अपनी बात हाउस में जरूर रखिए, इसके लिए नहीं कुछ सोचने की जरूरत है। इस बात को रखना आपका दायित्व है। हम सब दिन से इस बात के लिए कहते हैं कि जरूर रखिए। और एक बात हम आपको अपना अनुभव बताना चाहते हैं। Lok Sabha में जब हम Lok Sabha में गए, हम तो नवासी से न गए तो शुरू में मंत्री बन गए तो क्या करते दूसरा काम, लेकिन उसके बाद से इक्यानवे से जब हम थे सदस्य तो एक एक चीज को देखते थे कि काफी कुछ होती है बात, विवाद भी होता, कई तरह की बातें होती है। लेकिन उसके बाद जो हमने देखा कि भाई यहां पर तो अपनी बात लोग मजबूती से रखते हैं, लेकिन जो सेंट्रल हॉल है वहां पर लोग बैठते थे, हर पार्टी के लोग बैठते थे और एक दूसरे के साथ बात करते थे। और उस समय तो मेरा अपना अनुभव आपको हम बता देते हैं, Lok Sabha के कोई भी निर्वाचित सदस्य जो लोग बोलते रहते थे उनको तो हम जान ही रहे थे और मिल ही रहे थे और देख ही रहे थे, सुन ही रहे थे, अपनी भी बात बोलते थे। लेकिन जो नहीं बोल पाते थे उन भी एक एक सदस्य से हम जानबूझ करके बात करते थे कि क्यों नहीं बोलते हैं, क्या क्या बात है। लेकिन जब उनसे मिलते थे और बात करते थे तब पता चलता था कि इनको अपने इलाके के बारे में, राज्य के बारे में और देश के बारे में, सब चीज के बारे में इनकी समझ और जानकारी है। तो मुझको बड़ी खुशी होती थी। और जो एक अनुभव वहां पर हुआ, और जब आपस में विवाद होता था और उसके बाद हम वही बता रहे हैं, जब Lok Sabha में जब बैठते थे आपस में, तो आपस में पक्ष हो या विपक्ष, अगर आपस में पूरी मजबूती के साथ विरोध में कोई बात किया है, लेकिन उसमें जाते ही आप सेंट्रल हॉल में लोग इतना प्रेम से एक दूसरे के साथ बातचीत करते थे कि हमको पहली बार अनुभव हुआ कि क्या है साहब, हाउस में तो पूरा मजबूती के साथ अपनी बात कहना है, लेकिन बाहर आते ही सेंट्रल हॉल होना चाहिए। तब फिर अब वहां के बाद जब हमको यहाँ का मौका मिल गया है दो हज़ार पाँच से, तभी ना इस सेंट्रल हॉल बनवा दिए हैं। इसीलिए बनवा दिए हैं कि अंदर चाहे जो भी हो, और वहां के बाद बैठिए, मिलिए, बात कीजिए और एक दूसरे के साथ मिलिएगा, बातचीत कीजिएगा, बहुत चीजों को समझिएगा।
और इससे सब लोगों का की जानकारी बढ़ेगी और ज्ञान बढ़ेगा। इसलिए संसद के सदन के अंदर अगर कोई बात होती है ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन पूरे तौर पर सब लोगों को मिलजुल करके इन सब चीज़ों का काम करना चाहिए। हमारा तो यही कहना है, और बाकी तो आप सब लोगों को सलाह देंगे। अब पहले भी बहुत लंबा लंबा हम लोग भी कहते रहे कि ये, लेकिन हमको ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। हम इतना ही कहेंगे कि पूरी बुलंदी के साथ और मजबूती के साथ जरूर असेंबली के कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करिए, सब लोग बैठिए और बैठक में अपनी बात पूरी। शिकायत हम कर रहे हैं, हम तो बड़ाई कर रहे हैं आपका, तो आप वहां पर करके वहां पर सब कुछ अपना बोल करके आप बाहर निकलते हैं तो हमसे गप सब प्रेम से नहीं होता है, खूब प्रेम से गप है। वही हम कह रहे हैं कि सबको एकदम अपनी बात भी करना है, आपस में मिलजुल करके काम करना है, क्योंकि हम सब लोगों को मिलकर के राज्य की सेवा करनी है और देश की सेवा करनी है, जनता की सेवा करनी है, और जनता को भरोसा है एक एक चीज पर। इसलिए निश्चित रूप से आपस में प्रेम और भाईचारे का भाव रखना चाहिए, अपनी जिम्मेवारी निभाना चाहिए। हम तो आप सब लोगों से यही आग्रह करेंगे। और आज के इस अवसर पर हमारे बीच में पधारे हुए हैं आदरणीय Om Birla जी, हम तो उनका पुनः अभिनंदन करते हैं। उनकी बात हम लोग बैठ करके खूब आराम से सुनेंगे और इनकी बात हम लोग Harivansh जी की बात तो सुन ही चुके हैं। सब लोग मिल करके अपनी अपनी बात कहेंगे और जो भी हमारे नए सदस्य हैं आज के इस कार्यक्रम में जरूर भाग लीजिए और एक एक बात को पूरे तौर पर समझ लीजिए, बहुत अच्छा रहेगा और इसका फायदा होगा। और जान लीजिए, अगर सक्रिय रहिएगा तो आप दिन जब तक चाहिएगा तब तक आते रहिएगा यहाँ, और अगर निष्क्रिय रहिएगा तो हो सकता है बीच में गड़बड़ा जाइएगा। इसलिए हम सबसे हाथ जोड़ करके कहेंगे कि खूब सक्रिय रहिएगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज का जो इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया, इसलिए मैं विधानसभा के माननीय अध्यक्ष जी को विशेष तौर पर बधाई देता हूं और आपने सब लोगों को बुलाया है और बहुत अच्छे ढंग से पुनः कार्यक्रम का आयोजन किया है, इसके लिए मैं धन्यवाद देता हूं और आप सब लोगों को का अभिनंदन करते हुए मैं अपनी बात को समाप्त करता हूं।
दिल से आभार व्यक्त करती हूँ हमारे बिहार के माननीय मुख्यमंत्री महोदय को कि इन्होंने इस अवसर पर अपने महत्वपूर्ण विचारों से हमें अवगत कराया। कोटि कोटि धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री बिहार।
आज के इस ऐतिहासिक कार्यक्रम बिहार विधानमंडल के सदस्यों के लिए प्रबोधन कार्यक्रम के उद्घाटनकर्ता के रूप में हमारे बीच मंचासीन हैं माननीय अध्यक्ष Lok Sabha श्री Om Birla जी। मैं उनसे अनुरोध करती हूं कि महोदय आप इस उद्घाटन सत्र में उद्घाटन भाषण एवं आशीर्वचन देने की कृपा करें।
आज के कार्यक्रम में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष श्री विजय कुमार सिन्हा जी, बिहार के लोकप्रिय विधायक, लोकप्रिय मुख्यमंत्री माननीय Nitish Kumar जी, राज्यसभा में उपसभापति श्री Harivansh जी, बिहार के उप मुख्यमंत्री श्री तारकिशोर प्रसाद जी, रेणु सिंह जी, पूर्व विधानसभा के अध्यक्ष संसदीय कार्य मंत्री श्री विजय कुमार जी, बिहार विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता श्री तेजस्वी यादव जी, Lok Sabha के महासचिव श्री Utpal Kumar Singh जी, Lok Sabha में हमारे साथी सांसद श्री राजीव प्रताप रूडी जी, गोस्वामी जी, बिहार सरकार के मंत्रीगण, बिहार विधानसभा और परिषद के माननीय सदस्यगण, बिहार विधानसभा का ये ऐतिहासिक भवन के हम शताब्दी समारोह मना रहे हैं। पूर्व हमारे वक्ताओं ने बताया कि किस तरीके से बिहार और उड़ीसा की प्रांतीय विधायी परिषद की बैठक सात फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस हुई और इस ऐतिहासिक भवन में हुई। इसलिए हम हमारे पुरातत्व और हमारी पुरातन भवनों को याद कर कर उनकी स्मृतियों को याद करते हैं। बिहार विधानसभा का यह भवन इस बात का साक्षी रहा है कि पिछले कई दशकों से लोकतांत्रिक यात्रा में बिहार में लोकतंत्र को सशक्त किया है, मजबूत किया है।
और इसी अवसर पर आज डिजिटल टीवी की शुरुआत हुई, विधानसभा की पत्रिका का भी शुरुआत हुई। इसके लिए मैं विधानसभा के अध्यक्ष और विधानसभा को बहुत बहुत साधुवाद देता हूं, धन्यवाद देता हूं। विधानसभा के सदस्य रूप में जनता ने आपको बहुत अपेक्षा आकांक्षाओं के साथ यहाँ पर भेजा है, एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी है। मुझे विश्वास है कि आप सब आम जनता की अपेक्षा आकांक्षाओं को पूरा करेंगे। आपके प्रयासों से इस राज्य में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन होगा और इसके लिए हमें व्यापक प्रयास करने की आवश्यकता है। माननीयों, बिहार विधानसभा की भूमि विश्व में लोकतंत्र की जन्मस्थली रही। लोकतंत्र, जब लोकतंत्र की चर्चा करते हैं तो ये लोकतंत्र उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का लोकतंत्र नहीं है। भारत में लोकतंत्र हमारी पुरातन संस्कृति रही है और बिहार उसकी जन्मस्थली रही है। ये बिहार जन्मस्थली होने के साथ साथ यहाँ के लोगों में, यहाँ के विचारों में, यहाँ की कार्यशैली में हमेशा लोकतंत्र रहा है। और इसीलिए आज देश के अंदर कितने भी परिवर्तन आ जाएं, लेकिन परिवर्तन के कालखंड में लोकतंत्र हमारी कार्यशैली का, हमारे जीवन का भिन्न अंग रहा है। बिहार लोकतंत्र की नहीं, बिहार भारत की सभ्यता, ज्ञान, आध्यात्मिक चेतना की धरती भी रही है। भगवान बुद्ध को शांति और अहिंसा और प्रेम का शाश्वत संदेश बोध गया से ही पूरे विश्व में प्रसारित हुआ है। भगवान महावीर का संदेश आज भी मानव जीवन को एक राह दिखाने का काम करता है। भगवान बुद्ध और भगवान महावीर के संदेश आज भी प्रासंगिक है, केवल भारत में नहीं पूरे विश्व के अंदर उनके संदेश जीवन बदलने के लिए हैं। साथियों, ये मगध साम्राज्य अपनी शक्ति के लिए जाना जाता था, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय ने पूरे विश्व में ज्ञान का प्रकाश फैलाया। इसलिए ज्ञान की धरती भी बिहार को कहते हैं। आध्यात्मिक धरती हो, ज्ञान की धरती हो, एक बड़ी विरासत इस बिहार की रही है और इसकी कला, संस्कृति, यहाँ की विविधताएं अपने आप में पूरे देश के अंदर एक संदेश देती है। बिहार प्रांत के लोग अभी माननीय मुख्यमंत्री जी बता रहे थे कि बड़ी संख्या के अंदर बिहार के लोग देश के अलग अलग हिस्सों में काम करते हैं। उनकी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनकी सेवाएं पूरा देश जानता है। किस तरीके से मैं कह सकता हूं कि उदाहरण है कई तरीके के कि देश के अंदर पढ़ने वाला विद्यार्थी और सरकारी राजकीय सेवा के प्रशासनिक सेवा के अधिकारी के रूप में अगर पूरे देश में सबसे ज्यादा अधिकारी है तो बिहार का है। मेरे संसदीय क्षेत्र के अंदर भी कोटा में भी कम से कम एक लाख विद्यार्थी वहां पर कोचिंग करने आता है। वहां के विद्यार्थियों की प्रतिभाओं को मैं जानता हूं और बिहार का नौजवान की प्रतिभा और कौशल के माध्यम से आज बिहार का नाम नहीं कर रहा, पूरे देश का नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस बिहार का नौजवान कर रहा है। चंपारण बिहार में की धरती पर महात्मा गांधी ने एक नया संदेश दिया था। उस समय उनके आंदोलन ने सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह कर कर एक नई दिशा दी और ये चंपारण का आंदोलन ही था जिसने आजादी की एक नई लड़ाई के अंदर एक नई दिशा दी है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति देशरत्न राजेंद्र प्रसाद जी समस्त देशवासी जानते हैं, सादा जीवन उच्च विचार के आधार पर उन्होंने एक नई दिशा दी थी। लोकनायक जयप्रकाश नारायण की समर क्रांति जिसने सामाजिक जीवन में व्यापक बदलाव किया। आज हम कर्पूरी ठाकुर जी, जिन्होंने न्याय और सामाजिक न्याय के आधार पर देश को अति पिछड़े पिछड़े लोगों के न्याय के लिए एक दिशा दी, उनको भी याद करने का दिन है कि उनकी पुण्यतिथि है। साथियों, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत की इस लोकतंत्र की गौरवशाली यात्रा में हमारी संवैधानिक संस्थाओं को सशक्त किया, मजबूत किया है। हमने कई क्षेत्रों के अंदर उल्लेखनीय प्रगति की है। आज जब हम आजादी का पिचहत्तर वर्ष मना रहे हैं, अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो हमें एक चिंतन करने की आवश्यकता है, मनन करने की आवश्यकता है कि किस तरीके से हम लोकतांत्रिक संस्थाओं को और मजबूत करें और सशक्त करें। देश के अंदर संसद हो चाहे विधानमंडल हो, हमारी कोशिश होनी चाहिए कि एक जनप्रतिनिधि के नाते इन संस्थाओं को मजबूत करें, सशक्त करें, जनता की अपेक्षाएं आकांक्षा रखें और जनता की समस्याओं को संवेदनशील के साथ रखकर इन संस्थाओं को हम उनकी अपेक्षाओं को पूरा करने वाली संस्था बनाने का काम करें। सदन की गरिमा पर बहुत चर्चा होती है, हम भी कई बार चर्चा करते हैं। सदन की गरिमा और मर्यादा रखना हम सबकी जिम्मेदारी है। जितनी हम सदन की गरिमा बनाए रखेंगे उतनी हमारी भी गरिमा रहेगी। और इसलिए प्रतिनिधि संस्थाएं होने के कारण जनप्रतिनिधियों की विशेष जिम्मेदारी हो जाती है कि हम इस वर्तमान परिप्रेक्ष्य के अंदर सदन के अंदर सदन की मर्यादा रखें, सदन हमारे अधिकतम चर्चा संवाद के केंद्र बने और चर्चा संवाद से जो मंथन निकले, जो विचार निकले, उससे हम एक अपेक्षित परिणाम लाकर देश और प्रदेश की जनता का कल्याण कर सकें। और इसीलिए ये सदन जहां पर कार्यपालिका के लिए जवाबदेही बनाते हैं, वहां सरकार में पारदर्शिता लाने का भी काम करते हैं। इसलिए भी मुख्यमंत्री जी ने कहा कि सदन में चर्चा होनी चाहिए, संवाद होनी चाहिए, अपनी बात को पूरे जोर से रखना चाहिए, तर्कों से रखना चाहिए और तर्कों से रखी हुई बात पर सरकार का ध्यान आकर्षित करना चाहिए और कार्यपालिका पर नियंत्रण करने की कोशिश करना चाहिए। हमें कोशिश करना चाहिए कि हर मुद्दे पर, हर विषय पर सदन में चर्चा हो, विचार विमर्श हो, कानून बनाते समय व्यापक चर्चा हो, संवाद हो, नीतियां बनाते समय व्यापक चर्चा संवाद हो और इस संवाद चर्चा के सामूहिकता के साथ कई निर्णय सामूहिकता के साथ होंगे। उन सामूहिकता के निर्णय के माध्यम से हम एक अपेक्षित परिणाम राज्य में ला सकते हैं। इसलिए हमारी जिम्मेदारी बन जाती है कि किस तरीके से हम इन सदनों को चर्चा और संवाद का केंद्र बनाएं। लेकिन जब आज़ादी का पिचहत्तर वर्ष का अमृत महोत्सव मना रहे हैं तो हमारे लिए बहुत चिंता का विषय भी है कि देश में जिस तरीके से, चाहे राज्य के विधानमंडल हो चाहे केंद्र के विधानमंडल हो, जिस तरीके से सदन में गरिमा गिरती जा रही है। हमने पिछली बार शिमला के अंदर इस बात की भी चर्चा की थी कि हम किस तरीके से विधानमंडलों को गिरती गरिमा और शालीनता को कम करने का प्रयास करें और इसके लिए आवश्यक होनी चाहिए कि हम इन विधानमंडलों के अंदर चर्चा करें, संवाद करें, विचार विमर्श करें, सामूहिकता के साथ निर्णय करें, लेकिन हम सबके लिए चिंता का विषय है कि लगातार सदनों में चर्चा कम हो रही है, संवाद कम हो रहा है, कानून बनाते समय व्यापक चर्चा संवाद नहीं हो रही और सदन में गरिमा कम होती जा रही है। हमारी अनुशासन और शालीनता हमारा आभूषण होना चाहिए और इस सब की जिम्मेदारी हम सबकी है। साथियों, ये एक बहुदलीय संसदीय व्यवस्था हमारे यहाँ और बहुदलीय संसदीय व्यवस्थाओं में सरकार आती है जाती है, दलों में परिवर्तन होती है, लेकिन इन सब परिवर्तन के बाद भी हमें ये व्यापक प्रयास करना चाहिए, चाहे सत्ता किसी भी दल की हो, हमारा ये प्रयास हो कि सदन में चर्चा हो, संवाद हो, सदन की गरिमा बनाए रखें, शालीनता के साथ चर्चा करें। चर्चा संवाद कितना भी तीखा हो, लेकिन चर्चा संवाद में प्रदेश का हित सबसे पहले होना चाहिए और जब चर्चा संवाद होगी तभी सदन की गरिमा और बढ़ेगी। इसीलिए हमारी कोशिश होना चाहिए कि लोकतंत्र के मंदिरों को हम वाद विवाद और संवाद आधारित पद्धति बनाएं। साथियों, हमारे लोकतंत्र में पक्ष विपक्ष, सहमति असहमति हमारी कार्य संस्कृति के अंदर है और हमारे लोकतंत्र की ये विशेषता है, चाहे कितने भी मतभेद हो, कितनी भी सहमति असहमति हो, लेकिन उन सहमति असहमति की लोकतंत्र की संस्कृति के अंदर हम किस तरीके से राज्य के विकास की योजनाएं बना सकते हैं। और इसीलिए सहमति असहमति अलग मुद्दों पर होती है, अलग अलग विचारधाराओं, अलग अलग अपेक्षाओं से लोग चुनकर आते हैं, लेकिन सबके बाद भी हम किस तरीके से इन सदनों के अंदर व्यापक चर्चा संवाद कर सकते हैं और सहमति असहमति दर्ज कराते हुए किस तरीके से जनता का कल्याण कर सकते हैं, ये हम सबकी जिम्मेदारी है। और पिछली बार जब पीठासीन अधिकारियों का शताब्दी सम्मेलन जब शिमला में हुआ तो सब पीठासीन अधिकारियों की एक ही चिंता थी कि सदनों की घटती हुई संख्या, हम लगातार देख रहे हैं कि किस तरीके से विधान मंडलों के अंदर बैठकों की संख्या घटती जा रही है, क्योंकि बैठकों की संख्या घटने का कारण सदन में शालीनता भी है न होना, गरिमा न होना भी है। इसलिए हमारी कोशिश होना चाहिए कि जनता ने जिन अपेक्षाओं के साथ हमको चुनकर भेजा है, जिन आशाओं विश्वास के साथ हमें चुनकर भेजा है, हम सदन की बैठकें ज्यादा देर चलाएं, ज्यादा दिन चलाएं, हर मुद्दों पर यहाँ पर चर्चा हो, संवाद हो, नीतियां बनाते हुए यहाँ चर्चा संवाद हो, कानून बनाते समय व्यापक चर्चा हो, जनता की सक्रिय भागीदारी हो, जनता के इनपुट लेकर हम कानून बनाते समय अपने तर्क रखें, ताकि उससे सरकार में भी पारदर्शिता आएगी और कार्यपालिका पर भी व्यापक नियंत्रण आएगा। इसलिए हमें कोशिश करना चाहिए कि हम अधिकतम समय चर्चा और संवाद का केंद्र इन विधानमंडलों को बनाएं। साथियों, अब समय आ गया है जब हम आज़ादी के पिचहत्तर वर्ष मना रहे हैं, अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तब देश की जनता की अपेक्षा हमसे बहुत ज़्यादा है। आज दुनिया के अंदर जो देश लोकतांत्रिक देश नहीं है वो भी डेमोक्रेसी की ओर बढ़ रहे हैं। आज डेमोक्रेसी पर चर्चा हो रही है। पूरे विश्व के अंदर हर देश ये प्रयास कर रहा है, प्रतिस्पर्धा के अंदर है कि मेरा देश सबसे ज्यादा लोकतांत्रिक देश है, लेकिन दुनिया के अंदर भारत तो लोकतंत्र की जननी है। और इसलिए हमारा इस समय एक संकल्प विचार होना चाहिए कि हम हमारे लोकतांत्रिक मूल्यों को कैसे मजबूत करें, और लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत करने के लिए हमारे सदनों, विधानमंडलों को हमें व्यापक रूप से चर्चा और का केंद्र बनाने की आवश्यकता है। हम ये तो कह सकते हैं कि दुनिया के अंदर सबसे बड़ी डेमोक्रेसी भारत है, सबसे बड़ा संविधान भी हमारा है, लेकिन इस डेमोक्रेसी लोकतंत्र को अगर सशक्त बनाना है, मजबूत बनाना है, तो हम सबकी ज्यादा जिम्मेदारी हो जाती है जिनको जनता ने चुनकर भेजा है। इसलिए सदन में अपनी बात तर्कों से कहें, तीखेपन से कहें, असहमति दर्ज कराएं, लेकिन चर्चा और संवाद के बीच में हमें गरिमा और शालीनता नहीं छोड़ना चाहिए। आजकल जो विधानमंडलों के अंदर जिस तरीके की गरिमा और शालीनता गिरती जा रही है, इससे सारा देश का व्यक्ति चिंता है। मुझे कई बार Lok Sabha में लोग कहते हैं कि Lok Sabha चलेगी न चलेगी। कई विधानमंडलों में देखता हूं कि बहुत कम विधानसभा की बैठकें होने के बाद भी उनका आधा समय शोरगुल, नारेबाजी, तख्तियों के अंदर गुजर जाता है। साथियों, हमें देश और प्रदेश की जनता ने यहाँ पर उनकी अपेक्षा आकांक्षाओं के लिए भेजा है, या नारेबाजी और तख्तियों के लिए नहीं भेजा है। इसलिए हमारी कोशिश होनी चाहिए कि इस आज़ादी के पिचहत्तर वर्ष में हम संकल्प लें कि इन विधानमंडलों की गरिमा को बढ़ाए रखेंगे और जनता की अपेक्षाएं, आकांक्षाओं को इन विधानमंडलों से पूरा करने का काम करेंगे।
यहाँ पर बड़ी संख्या में पहली बार चुनकर विधायक आए हैं। मैं उन सबको विशेष रूप से बहुत बहुत बधाई देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ कि इतनी बड़ी संख्या के अंदर पहली बार विधायक चुनकर आए हैं। जैसा कि हमारे उपसभापति जी ने बताया कि नए विधायकों को इस बात की चिंता करनी चाहिए कि हम किस तरीके से पुराने विधायकों का अनुभव प्राप्त करें। आपके साथ कई वरिष्ठ लोग भी बैठे होंगे। आप देखिए, जो वरिष्ठ अनुभवी लोग होते हैं वो ज्यादा देर सदन में बैठकर अनुशासित तरीके से सारी चर्चा संवाद को सुनते हैं और इसीलिए हमारे पास हमारी नियम प्रक्रियाओं के अंदर कई प्रक्रियागत व्यवस्था है, जिस प्रक्रियागत व्यवस्था के अंदर अगर हम सदन में बैठेंगे तो कई नियमों प्रक्रियाओं के तहत अपनी बात सदन में रह पाएंगे। और इसीलिए हमारे पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन में हमने फैसला किया है कि सर्वश्रेष्ठ विधायक सम्मान पुरस्कार देश की हर विधानमंडलों में होना चाहिए और सर्वश्रेष्ठ विधानमंडल विधायक का ये परंपरा शुरू होने से जो अच्छा विधायक है, सर्वश्रेष्ठ विधायक है, वो सारगर्भित चर्चा करेगा, मुद्दों की चर्चा करेगा, सरकार की आलोचना करना है तो आलोचना भी करेगा, कार्यपालिका पर नियंत्रण की आवश्यकता है तो व्यापक कार्यपालिका पर नियंत्रण करेगा। इसलिए हमारा बार बार प्रयास होना चाहिए कि हम सारी प्रक्रियाओं, सारे नियमों प्रक्रियाओं के तहत अधिकतम सदन में बैठकर पुराने विधायकों के अनुभवों को प्राप्त करें, सदन की कार्रवाई को देखें और तर्क और मुद्दों के साथ अपनी बात को रखने का प्रयास करें। मुझे आशा है हमारी संसदीय प्रणाली के अंदर जितने हम तर्क और मुद्दों के आधार पर बात रखेंगे उतने ही सरकार की जवाबदेही दे पाएंगे और कार्यपालिका पर नियंत्रण कर पाएंगे। मुझे खुशी है कि आज इस दिशा की और इस विधानसभा में एक नई दिशा दी है कि डिजिटल टेलीविजन शुरू होगा, जिससे कि आपकी कार्रवाई सीधा प्रसारण होगा। देश प्रदेश की जनता आपके इस विधानसभा की कार्रवाई को देख पाएंगे और इससे एक नया संदेश भी जाएगा। इसी दिशा के अंदर हमने एक डिजिटल ऐप शुरू किया है और हमारी कोशिश है कि संसद की कार्रवाई पूरे देश के अंदर दूर दराज के गांवों के अंदर भी बैठकर वो मोबाइल पर देख सके। इसीलिए डिजिटल संसद की ओर हमने कदम बढ़ाए और मुझे खुशी है कि राज्य की कई विधानमंडलों ने इस दिशा की ओर बहुत अच्छा काम किया है। मुझे ये भी खुशी है कि कई राज्य की विधानमंडलों ने सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकतम उपयोग करते हुए अपनी विधानसभा को डिजिटल विधानसभा बनाने के कदम की ओर भी बड़ा काम किया है। आज आवश्यकता ये है कि हम सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकतम उपयोग करें और किस तरीके से सूचना प्रौद्योगिकी के माध्यम से हम जनता की अपेक्षाएं तो पूरी करेंगे, विधायकों का संवर्धन होगा और विधायक नए टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए देश भर के विधानमंडलों की कार्रवाई को देखने के बाद तर्क और चर्चा के साथ अपनी बात रख पाएंगे। और इसीलिए शिमला सम्मेलन में हमने तय किया है कि सारी विधानमंडलों को एक डिजिटल मंच पर लाया जाए, सारी विधानमंडलों की कार्रवाई एक मंच पे हो, वहां विधानसभा की कार्रवाई एक मंच पर हो, वहां की नियम प्रक्रियाएं एक मंच पर हो और उसके साथ साथ जैसे बिहार की लाइब्रेरी है, देश भर की जितनी भी लाइब्रेरी है उनको भी हम एक मंच पर लाने का काम कर रहे हैं, ताकि आने वाले समय के अंदर जब कभी बैठा हुआ किसी भी राज्य का व्यक्ति बिहार का बजट दे सके, बिहार की विधानसभा कार्रवाई देख सके, अन्य राज्यों का बजट और विधानसभा की कार्रवाई देख सके, केंद्र के अंदर Lok Sabha राज्यसभा की कार्रवाई देख सके, उनके बजट देख सके। जब आप सारे देश को एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पर देखेंगे तो आप बजट में चर्चा करते हुए बजट में दिए गए सामाजिक कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी के बाद आपके अंदर एक व्यापक अनुभव होगा और उस अनुभव और ज्ञान का लाभ आप अपनी अपनी विधानसभा के अंदर कर पाओगे। इसीलिए सभी विधानमंडलों के अच्छे अनुभव, अच्छे विचार, वहां अच्छी परंपराएं, हाँ वो भी हमने एक दूसरे से साझा करने का काम किया है। आने वाले समय के अंदर उनको हम एक प्लेटफॉर्म पर लाने का काम कर रहे हैं, ताकि आने वाले समय के जो जिस राज्य के अंदर अच्छी नियम प्रक्रिया है, अच्छे उनके अनुभव हैं, अच्छी परंपरा है, उनको अन्य विधानसभा मंडल भी अपनाए। जैसे मैं एक विधानसभा का उदाहरण देना चाहता हूं। एक विधानसभा के अंदर कोई भी बेल में व्यक्ति आता है तो उसको अपना आप निष्कासित माना जाता है, उसका अपना आप निलंबन माना जाता है। ये बात कठिन है, लेकिन एक परंपरा बनी, नियम बने और उस विधानसभा के अंदर कोई भी व्यक्ति बेल में नहीं आता। आज भी देश के अंदर कई दल हैं संसद के अंदर भी जो कभी भी बेल में नहीं आते। एक अच्छी परंपरा है, उन परंपराओं को हमें अपनाने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर हमें लोकतंत्र को सशक्त करना है तो उन लोकतांत्रिक संस्थाओं को सशक्त करना होगा, मजबूत करना होगा, इनको जनता के प्रति जवाबदेही बनाना होगा। और इसीलिए हमारी ज्यादा जिम्मेदारी बन जाती है कि हम इन सब लोग चीजों का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करें ताकि हम एक बेहतर विधानमंडल बना सकें। मैं इस मौके पर जब इसका सौ वर्ष हो रहा है, आप सबको बहुत विशेष रूप से बधाई देता हूं। मुझे आशा है कि इस ऐतिहासिक अवसर पर हम सामूहिक संकल्प लेकर अपने दायित्व कर्तव्यों को निभाएंगे और किस तरीके से इस राज्य विधानमंडल के माध्यम से हम सामाजिक आर्थिक परिवर्तन ला सकें, बिहार का जन कल्याण कर सकें, ये हम सबकी जिम्मेदारी है, क्योंकि हमें जनता ने चुनकर भेजा है। मुझे आशा है बिहार वह प्रदेश है जो लोकतंत्र की जननी है, लेकिन उसके साथ साथ जिसे कहते हैं कि जीवंत लोकतंत्र बिहार के अंदर है। केवल गांव के अंदर मैं गया था तो गांव में ही देखता हूं कि गांव का हर व्यक्ति भी लोकतांत्रिक संस्थाओं के प्रति जागरूक रखता है, लोकतंत्र के प्रति सजग है। मेरा विधायक, मेरा सांसद, मेरा मंत्री, मेरा मुख्यमंत्री क्या कर रहा है, उसकी डिबेट चर्चा वो गांव में बैठकर करता है। ये वो प्रदेश है और इसीलिए इस प्रदेश में मुझे आने का जब मौका मिला है तो मुझे भी नई प्रेरणा मिलेगी, मुझे भी नया सीखने का अनुभव का लाभ मिलेगा। और मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि आप सब मिलकर एक सामूहिकता के साथ इस राज्य को एक समृद्ध बिहार, बिहार विकसित बिहार, दुनिया का सबसे, भारत का सबसे बढ़ता हुआ प्रदेश बनाने का काम करेंगे। और मुझे आशा है कि आप सामूहिकता के संकल्प के साथ इस काम करेंगे तो मुझे आशा है कि बिहार देश का सबसे अग्रिम राज्य होगा, हर क्षेत्र में होगा। और मैं कह सकता हूं कि जिस तरीके की यहाँ की समृद्धशाली गौरवशाली परंपराएं रही है, उन परंपराओं को आप सब आगे बढ़ाने का काम करेंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय अध्यक्ष Lok Sabha श्री Om Birla जी। सर, मैं तहे दिल से आपका आभार व्यक्त करती हूँ। अब हम उद्घाटन सत्र के समापन की ओर हैं। मैं आदरणीय महासचिव Lok Sabha
माननीय अध्यक्ष को बुलाओ सूचना देने।
मैं माननीय अध्यक्ष बिहार विधानसभा श्री विजय कुमार सिन्हा जी को संबोधन हेतु
एक महत्वपूर्ण सूचना के लिए हमारे बीच आ रहे हैं माननीय अध्यक्ष बिहार विधानसभा श्री विजय कुमार सिन्हा जी।
आप सबों से सादर आग्रह है कि इस सत्र के तुरंत बाद विधानसभा के मुख्य भवन के सामने ग्रुप फोटोग्राफी होगा। कृपया आप वहां चलेंगे। फोटोग्राफी के उपरांत सब कोई दीवा भोज के लिए भोज स्थल पर चलेंगे। और माननीय Lok Sabha अध्यक्ष जी को मैं भरोसा दिलाता हूं कि बिहार के माननीय विधायक और विधायक की गंभीरता और सरकार की सजगता से शत प्रतिशत सदन चल रहा है और शत प्रतिशत प्रश्नों का जवाब भी आ रहा है।
अब मैं आदरणीय महासचिव Lok Sabha श्री Utpal Kumar Singh ji को धन्यवाद ज्ञापन हेतु मंच पर आमंत्रित करती हूँ। आदरणीय महासचिव Lok Sabha श्री Utpal Kumar Singh ji.
Lok Sabha के माननीय अध्यक्ष श्री Om Birla जी, बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar जी, राज्यसभा के माननीय उपसभापति श्री Harivansh जी, बिहार विधानसभा के माननीय अध्यक्ष श्री विजय कुमार सिन्हा जी, बिहार के माननीय उप मुख्यमंत्री श्री तारकिशोर प्रसाद जी, माननीय उप मुख्यमंत्री श्रीमती रेणु देवी जी, बिहार सरकार में माननीय संसदीय कार्य मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी जी, बिहार विधानसभा में माननीय नेता प्रतिपक्ष श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, माननीय उपाध्यक्ष बिहार विधानसभा श्री महेश्वर हजारी जी, बिहार सरकार के सभी सम्मानित मंत्रीगण, सभी माननीय सांसदगण श्री राजीव प्रसाद रूडी जी, श्री दुलाल चंद्र गोस्वामी जी, बिहार विधानसभा एवं विधान परिषद के सभी माननीय सदस्यगण, बिहार विधानसभा एवं विधान परिषद के सचिव, Lok Sabha सचिवालय एवं प्राइड के सभी सहयोगी अधिकारीगण, मीडिया के सभी सम्मानित बंधुगण, देवियों एवं सज्जनों, बिहार विधानमंडल एवं संसदीय लोकतंत्र शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान प्राइड के समवेत प्रयास से बिहार विधान परिषद और सत्रहवीं बिहार विधानसभा के माननीय सदस्यों के लिए आज आयोजित किए जा रहे प्रबोधन कार्यक्रम में आप सभी महानुभावों एवं देवियों की उपस्थिति के लिए मैं Lok Sabha सचिवालय की ओर से हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। माननीय अध्यक्ष Lok Sabha का निरंतर प्रयास रहा है कि हमारी निर्वाचित प्रतिनिधि सभाएं, चाहे संसद हो, राज्य के विधानमंडल अथवा पंचायतें ही क्यों न हो, किस प्रकार से संविधान की मूल परिकल्पना के अनुरूप जन सामान्य के विषयों पर सुव्यवस्थित तरीके से विद्वतापूर्ण परिचर्चा एवं विचार मंथन का सर्वश्रेष्ठ प्रांगण बने। यह तभी संभव होगा जब हमारे सम्मानित जनप्रतिनिधिगण इन प्रतिनिधि सभाओं की समृद्ध परंपराओं, कार्य संचालन नियमों एवं व्यवस्थाओं से पूर्ण रूप से भिज्ञ हो सके। मैं बिहार विधानसभा के माननीय अध्यक्ष तथा साथ ही विधानसभा के माननीय उपाध्यक्ष जी का साधुवाद देना चाहता हूं कि आपने विधानमंडल के माननीय सदस्यों के लिए प्रबोधन कार्यक्रम आयोजित करने का प्रस्ताव माननीय अध्यक्ष Lok Sabha के समक्ष रखा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि माननीय अध्यक्ष Lok Sabha सदैव ही इस प्रकार की पहल के समर्थक रहे हैं और उनके दिशा निर्देश में देश के कई राज्यों, केंद्र शासित क्षेत्रों में पंचायत प्रतिनिधियों के लिए प्रबोधन कार्यक्रम आयोजित किए जा चुके हैं। मैं उनका आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि बिहार विधानमंडल से प्रस्ताव प्राप्त होने पर उन्होंने न केवल उसकी सहर्ष सहमति प्रदान की बल्कि स्वयं पधारने का भी निश्चय किया। इस अवसर पर मैं बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी श्री Nitish Kumar जी का साधुवाद करना चाहता हूं, जिनकी आज इस प्रबोधन कार्यक्रम में उपस्थिति, उनका विस्तृत ज्ञान और एक शीर्षस्थ जनप्रतिनिधि के रूप में व्यापक अनुभव का लाभ निश्चित रूप से यहाँ सभी को प्राप्त होगा। इस कार्यक्रम के आयोजन में माननीय उप मुख्यमंत्री श्री तारकिशोर प्रसाद जी एवं माननीय उप मुख्यमंत्री श्रीमती रेणु देवी जी, माननीय संसदीय कार्य मंत्री श्री विजय चौधरी जी तथा बिहार शासन द्वारा दिया गया सहयोग वाकई अनुकरणीय एवं प्रशंसनीय है। आप सभी के सहयोग तथा मार्गदर्शन के लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं। मैं माननीय उपसभापति राज्यसभा श्री Harivansh जी का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूं, उनकी राजनीति शास्त्र, इतिहास, पत्रकारिता तथा संसदीय व्यवस्थाओं में प्रकांड विद्वता से संसद तो नित्य प्रतिदिन लाभान्वित होती ही रही है, बल्कि आज की परिचर्चा में विधानमंडल के माननीय सदस्यों को भी संवैधानिक व्यवस्था तथा विधायिका की कार्य संचालन प्रक्रिया के संबंध में विचार के नए परिप्रेक्ष्य प्राप्त होंगे। मैं बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी का आभार व्यक्त करना चाहता हूं, जिन्होंने अपनी उपस्थिति एवं सारगर्भित वक्तव्य से कार्यक्रम की गरिमा बढ़ाई। इस कार्यक्रम में उत्साहपूर्वक भाग लेने के लिए मैं बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद के सभी माननीय सदस्यों को Lok Sabha सचिवालय एवं प्राइड की ओर से हार्दिक धन्यवाद देना चाहता हूं। मैं आशा करता हूं कि सभी प्रतिभागी इस प्रबोधन कार्यक्रम से लाभान्वित होंगे तथा साथ ही यह भी आश्वस्त करना चाहता हूं कि भविष्य में भी किसी प्रकार की ट्रेनिंग अथवा ओरिएंटेशन कार्यक्रम की आवश्यकता हो तो संसद का सचिवालय तथा प्राइड आपकी सेवा के लिए तत्पर रहेगा। आपके इस एक दिवसीय प्रबोधन कार्यक्रम में विभिन्न प्रासंगिक विषयों पर सत्र आयोजित होंगे, जिनमें कई प्रतिष्ठित एक्सपर्ट पैनलिस्ट आमंत्रित किए गए हैं। मैं उन सभी महानुभावों को भी धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूं। अंत में मैं प्राइड के अधिकारियों और कर्मचारियों तथा बिहार विधानमंडल के अधिकारियों को धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए हर संभव सहयोग प्रदान किया है। धन्यवाद। जय हिंद।
बहुत बहुत आभार आदरणीय महासचिव Lok Sabha श्री Utpal Kumar Singh ji. आप सबसे सादर अनुरोध है कि राष्ट्रगीत के सम्मान में अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाएं।
वन्दे मातरम्, वन्दे मातरम्। सुजलां सुफलां मलयज शीतलां शस्यश्यामलां मातरम्, वन्दे मातरम्। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमितद्रुमदलशोभिनी सुहासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदां वरदां मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।